नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल पे आप लोगों का फिर से स्वागत है। दोस्तों, हम बात कर रहे थे जलवायु और मौसम की। इसके बाद में class-6 की जो चैप्टर नंबर 8 है, इसमें सेकंड टॉपिक है वो है वनस्पति, और इसके बाद में हम बात करेंगे वन्य प्राणी की। ठीक है दोस्तों, तो हम स्टार्ट करते हैं वनस्पति की। तो भारत में मुख्यतः वनस्पति है। पहले तो वनस्पति कहते किसे हैं, vegetation जो होता है वो क्या होता है? vegetation जो होता है वो ऐसी, ऐसे पेड़ पौधे जो स्वतंत्र रूप से खुद ही उग जाते हैं, यानी कि हम उसमें किसी भी प्रकार की कोई हेल्प नहीं करते, वो खुद ही उग जाते हैं। तो ऐसी प्रकार के जो वन होते हैं ऐसे प्रकार के, तो उनको बोला जाता है वनस्पति। ठीक है, मुख्यतः भारत में जो पांच प्रकार की वनस्पति पाई जाती है, पहली है उष्णकटिबंधीय वर्षा वन, यानी कि ऐसे वन जो वर्षा के ऊपर निर्भर है। तो भारत में आपको ये देखना होगा कि सबसे ज़्यादा जो है बारिश कहाँ होती है। तो बारिश मुख्यतः दोस्तों पश्चिमी घाट, पूर्वी घाट, वहीं पे कुछ जो है ये जो पर्वतीय पठारी, पर्वतीय क्षेत्र है यहाँ पे देखने को मिलती है। वहीं पे मेघालय और इस साइड का पूर्वोत्तर जो हिस्सा है भारत का, यहाँ पे भी सर्वाधिक बारिश, बारिश देखने को मिलती है। इन फर्स्ट प्रकार के जो वन हैं इनको एवरग्रीन बोलते हैं, यानी कि एवरग्रीन कौन से होते हैं, जो हमेशा कै-, कैसे रहते हैं, हरित होते हैं, यानी हरे देखने को मिलते हैं, सदाबहार, सदाबहार वन ये होते हैं। ठीक है, तो दोस्तों ये जो है वो कम से कम भी 2000 से मीटर जो है इनकी ऊंचाई होती है, और जब सूर्य की किरणें धरातल पर पड़ती हैं तो ये उनको पड़ने नहीं देते, बीच में रोक लेते हैं, यानी कि नीचे का जो धरातल है वो अंधेरे में रहता है। इस प्रकार के लंबे वन होते हैं। मोस्टली यहाँ पे एक नंबर डाल रहा हूँ, यहाँ पे आपको आइडिया लग जाएगा। पश्चिमी घाट, पूर्वी घाट, उम, पर्वतीय क्षेत्र और पूर्वोत्तर क्षेत्र, यहाँ पे मोस्टली ये देखने को मिलते हैं। वर्षा की बात करें तो वर्षा 200 सेंटीमीटर से यहाँ पे ज़्यादा होती है, और इस प्रकार के वनों में महोगनी, एबोनी और रोजवुड जो है मुख्य इस प्रकार के पेड़ देखने को मिलते हैं, जिनकी जो ऊंचाई होती है वो सर्वाधिक होती है। बात करें सेकंड टाइप की वनस्पति की, तो दोस्तों उष्णकटिबंधीय तो है ही है, ये पत, पतझड़ वन होते हैं, यानी कि डेसिडियस फॉरेस्ट इनको बोला जाता है। यानी कि ये जो वन है पतझड़ वाले, यानी कि बारिश होती है उससे पहले ये पत्ते गिरा देते हैं और उसके बाद में धीरे-धीरे इनके ऊपर नए पत्ते देखने को मिलते हैं। इनको हम बोलते हैं मानसूनी वन, यानी कि ये पूरे के पूरे डिपेंड करते हैं मानसून के ऊपर। इनमें हम देखने को मिलता है शीशम, पीपल, नीम, सागौन और साल। मोस्टली ये ऑल ओवर इंडिया में ही देखने को मिलते हैं। कौन से वन? मानसूनी वन। बात करें हम तीसरी प्रकार की वनस्पति की, मरुस्थलीय वन। मरुस्थलीय वन कौन हो, कौन से होते हैं? थॉर्न फॉरेस्ट इनको बोला जाता है, जहाँ पे 50 डिग्री सेंटी, सेंटीमीटर से भी कम बारिश देखने को मिलती है। तो जहाँ पे 50 सेंटीमीटर से भी कम बारिश कहाँ होती है? तो हरियाणा, राजस्थान और गुजरात क्षेत्र और थोड़ा सा मध्य प्रदेश का भी क्षेत्र इसमें आता है। इसमें मोस्टली कीकर, खैर, कै-, कैक्टस और बबूल, इस प्रकार के पेड़ जो हैं यहाँ पे देखने को मिलते हैं।
तो दोस्तों बात करें हम कि ये जो मरुस्थलीय वन है इनमें एक तो कम बारिश होती है और ये हमेशा कटीली झाड़ी नुमा होते हैं, यानी कि ये जो होते हैं इनके ऊपर कांटे देखने को मिलते हैं। जैसे आपने झाड़ी देखी है, कैर देखा है जिसके ऊपर टीट वगैरह लगते हैं, तो ये जो जितनी प्रकार की वनस्पति होती है वो मरुस्थलीय क्षेत्रों में देखने को मिलती है। इसके बाद में हम बात करते हैं पर्वतीय वनों की, माउंटेन्स फॉरेस्ट कौन से होते हैं। तो ऐसे ऐसे वन जो पर्वतीय क्षेत्रों में मिलते हैं और 1500 से 2500 मीटर की ऊंचाई के ऊपर ये देखने को मिलते हैं। जैसे पर्वतीय क्षेत्र ये हैं तो यहाँ पे देखने को मिल गए, यहाँ पे पर्वतीय क्षेत्र है 1500 से 2000 तो यहाँ पे भी देखने को मिलते हैं ये, ठीक है। तो जहाँ पे पर्वतीय प्रदेश हैं वहाँ पे 2500 से 1500 से 2500 मीटर की ऊंचाई समुद्र तल से जहाँ पे भी है इस प्रकार के वन देखने को मिलते हैं। इनमें मोस्टली चीड़, देवदार और पाइन प्रकार के वन देखने को मिलते हैं। दोस्तों फर्नीचर वगैरह में सबसे ज़्यादा जो इस्तेमाल होने वाले वन हैं वो हैं कौन से? पर्वतीय वन, ठीक है। इसके बाद में हम बात करते हैं मैंग्रोव वन की, यानी कि स्वम्प जो फॉरेस्ट होते हैं वो कहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों ये डेल्टा प्रदेशों में ज़्यादा देखने को मिलते हैं। भारत में डेल्टाई क्षेत्र है वो है पश्चिम बंगाल, जहाँ पे गंगा रिवर और ब्रह्मपुत्र का जो यमुना वो मुहाना है वहाँ पे इस प्रकार की वनस्पति देखने को मिलती है। यानी कि पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश का जो सीमा सीमावर्ती क्षेत्र है वहाँ पे मैंग्रोव वनस्पति जो है वो डेवलप हो पाई है। मैंग्रोव में एक विशिष्ट प्रकार की जो जाति है वनों की वो डेवलप हो, हो पाई है, जिसका नाम है सुंदरी प्रजाति। और सुंदरी प्रजाति के कारण ही यहाँ का जो डेल्टा और इस क्षेत्र को नाम दिया गया है वो है सुंदरवन। तो इसके नाम से ही प्रतीत हो रहा है सुंदर वन, ठीक है। तो यहाँ पे ये स्पेशल प्रकार की वनस्पति देखने को मिलती है। इसके अलावा ये मैंग्रोव जो वन है वो अंडमान निकोबार द्वीप समूह में भी देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों ये हुई हमारी जलवायु और वनस्पति कंप्लीट। इसके बाद में हम बात करते हैं वन्य प्राणियों की, wildlife की। इसके बाद में हम बात करते हैं वन्य प्राणियों की, यानी कि भारत में जो wildlife है वो किस प्रकार से है। तो दोस्तों हमारी जो भारत देश में है सभी प्रकार के जीव जंतु पाए जाते हैं। बात करें हम कि भारत में जीव जंतु पहले तो बहुत ज़्यादा थे, लेकिन जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ी उसी प्रकार हमारे देश में से जीव जंतुओं की जो संख्या है वो तीव्र गति से घट रही है। दोस्तों यदि आंकड़े हम देखें 1950 या इससे भी पहले, तो भारत में जो है वो यानी कि बहुत सारे जीव जानवर देखने को मिलते थे, लेकिन वर्तमान में कंडीशन ये है कि दोस्तों यहाँ पे विभिन्न प्रकार की जो प्रजातियाँ हैं वो लुप्त की कगार पे हैं और या कई प्रकार की प्रजाति जो है वो लुप्त हो चुकी है। तो दोस्तों हमें ये टॉपिक जो है ये भी काफ़ी गंभीर है, इसके ऊपर हमें ध्यान देने की ज़रूरत है। बात करें दोस्तों भारत में सभी प्रकार के जीव जानवर मिलते हैं, जंतु, जैसे हमारा राष्ट्रीय जो पशु है उस हमें बाघ को माना गया है, ठीक है। इसी प्रकार हमारा जो राष्ट्रीय पक्षी है वो मोर है। राष्ट्रीय जलीय जीव है डॉल्फिन, गंगा रिवर के अंदर जो है ये पाई जाती है। हाथी यदि आपको देखना है भारत में और एक सींग का गेंडा देखना है तो आपको असम जाना होगा। यहाँ पे एक अभ्यारण्य है, उसका नाम है काजीरंगा, ठीक है। तो काजीरंगा अभ्यारण्य में ये देखने को मिलते हैं। वहीं बात करें ऊँटों की तो पश्चिमी क्षेत्र में राजस्थान में यहाँ पे क्या मिलेंगे, ऊँट मिलेंगे, ठीक है दोस्तों। हरियाणा में ऊँट मिल जाएंगे आपको, गुजरात क्षेत्र में आपको ऊँट मिल जाएंगे। और पश्चिम बंगाल के बंगाल टाइगर हमने नाम सुना है, बंगाल टाइगर, ठीक है दोस्तों। अभी तो इन टाइगरों की क्या है, संख्या वगैरह बढ़ रही है। आपने कुछ दिन पहले ही सुना होगा कि मोदी जी जो है अफ्रीका से सोलह जो क्या लेके आ रहे हैं, बाघ लेके आ रहे हैं। तो दोस्तों मध्य प्रदेश में एक अभ्यारण्य है कुन्नू, कुन्नू अभ्यारण्य में इन सोलह जो बाघ लेके आ रहे हैं मोदी जी, उनको यहाँ पे रखा जाएगा। इनकी संख्या जो है वो धीरे धीरे डाउन होती जा रही थी इंडिया से। वहीं बात करें गधों की तो दोस्तों अमिताभ बच्चन कई बार आपने देखा होगा ऐड करते हैं, कभी तो वक्त गुजारिए गुजरात में, तो वो किसका लोगो है, वो गधों का जो है, यहाँ पे गधे सबसे, गधा यहाँ पे सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है, यानी कि है गिर अभ्यारण्य अभ्यारण्य तो यहाँ पे जो है वो गधे सर्वाधिक देखने को मिलते हैं। ऐसे ही भारत में कई प्रकार की जो है अभ्यारण्य बनाए गए हैं जिससे वन्य प्राणियों की जो है सुरक्षा की जाए। दोस्तों इंसानों की पॉपुलेशन तो धीरे धीरे बढ़ रही है, लेकिन हमारी जो जनसंख्या बढ़ने के कारण कई जो प्रजाति हैं वन्य प्राणी हैं उनकी संख्या जो है तीव्र गति से घट रही है। तो गवर्नमेंट ने इसके, इनके बचाव के लिए काफ़ी योजनाएं वगैरह भी चालू करी थी। जैसे आपने एक प्रोजेक्ट सुना होगा, प्रोजेक्ट टाइगर, जो उन्नीस सौ तिहत्तर में बाघों को बचाने के लिए स्टार्ट किया गया था। तो ऐसे ही दोस्तों हमारे देश में विभिन्न प्रकार के प्लान वगैरह भी चल, चलते रहते हैं कि वन्य प्राणी जो है उनकी सुरक्षा की जाए। इसके बाद में दोस्तों हम बात करेंगे कि जो हम यहाँ पे class-6 की जो ऑल ओवर टॉपिक हैं वो यहाँ पे कंप्लीट होते हैं। और इसके बाद में हम स्टार्ट करेंगे class-7 की geography बुक। तो दोस्तों आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।